आहा हां, करती वनमाला हम सोरा हो सियार हो गरणवा में दोलती अपना सोना माद गार जनेती ज़ो मोगापो गूड मॉनिंग दोस्तों, नमतकार पर नाम केते हैं आप लोग आई होग आप लोग खुतर मंगर होंगे, तोस्त होंगे, मस होंगे तो सुबा के लगभग 8.30 बज रहे होंगे, तो मैं उठ गई हूँ, तत्राग में हूँ, जैसे की आप लोग देख सकते हैं और नहा चुकी हूँ, नहा के मैंने यह वाला साड़ी वेर कर लिया, कैसी लग रहे हैं ज़रू बताईएगा मैं सोचरीं की, अब होगा सा फ्रेस हो जाउं और अब हमारे आँखा ना बनडा है तो भी मैं आप को नहीं दिखाऊँगे कि क्या बनडा है, गई जाऊंगे इसाफी बनाने तो चाय हमने पी लिया है तो मैं सची क्योंने मैं ब्लॉग स्टाट करने का मनी कर रहा है और यहां देख नहीं करतें मैं कैसी हालत हो गई है कि यहां का गाउंका जब वाता वरा रोता है पर सेहत बहुत अच्छी होती है जब मैं मुंबई से निकली थी मेरी सेहत बिल्कुन खराब थी मुझे नहीं लग रहा थी कि में वहां रह पाऊंगी पर सच यकीन मानों गाहां में आने के बादने आपको जो प्रॉब्लम होता है जैसे मेरा साइनस अभी आप लोग देख सकें कि मेरे सूजन भी नहीं है क्य तो अगर आपको एसा लगते है कि आप लोग के साथ कुछ बात कर लो मेरा ब्लॉग में इस्टाट हो जाए तो यह मैं टोनर कर रहे हूं कि काफी टाइम से एक महिने से मैं अपने फेस में कुछ भी नहीं लगा रही थी बतनीम के पत्ता उबाल के आप लोग के पिछले वी स्टाबर लगाना भी चालू कर दी हूं और मेरा फेस वी साइस सोड़ा है तो इसके बाद मुझे ने प्था आपको मैं दिखाते वी मैं कितना सारा भांगान लगाते रखी हूं यह देखो सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब तो तो किल तो मेरे बेट के गद्दे वगहरा है और यह सब सोफा उफाते कुछ सब मतलब तो रखने के लिए जगा नहीं है इसलिए चाची सास ने सारा सोफा वगरा है यह बाहर वाला जो कोठरी है मैं आपको वीडियो वाइसे लिए तो मैं दिखाने वाली हूं कम रहा है उसमें था है सोफा और टेबल दिपड़ा गुए देखते के को न दिख रहा है टेबल वग तो आप दो फसल रखी तो चाची सब वीदर शीप कर दी कि यह मेरा कमरा है मैं पान साल बाद आई हूं तिसलिए जो भी कबारा है उदर का हॉल का जो कबारा था वहार बारांडे का वह यहां आ गया है तो पर जे मैं यहां रहने लगूंगी तो खाली कर दोंगी फिलार आपको दिखाती हो देखो बहुत सारे अनाज रखे हुए हैं यह सब भर भर के नहीं सब आए मेरे कमरे के नाम पे सब गोदाम बन चुका है कोई नहीं गाह है यहां जितना जगह रहता है उतना पसारा रहता है तिटी में क्या है वाद खाली खाना सुना रगा तो हम तो मैं बाल बनाा के थोड़ा साम अधु कर चाहार है तो मैं थोड़ा सा मिपवकर कर त्यार हो गयी है कैसी लगए है बताना धेरूस और यह मैं चोटा तो चोटा से पहने हुँ आजी बुला रहे हुँ आजी आ रही हुँ अधिक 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 निकाल रहे हुँ मिला ती मुढ़ी अजी ते चलो दोस्तों कि अधिक अधि कर दो आजी कुछ बोल रहे हैं सुनना पड़ेगा और मेरी भावी का कॉल आ रहा है मैं रिशीव करके फिर मिलती हुँ आप लोग से बात हो गई तो चलो चाची के पास चलते हैं चाची के पास कि अधि किचन में है है हमारा किचन अरे चाची आई है और चाची टेखते हुँ जोर लगा था ही है है नमरत चाची में का बंबाई हमेशा जाली परेट की पारिन आई जाओना सच्छा आर यह नहीं एक दिन को सब्सक्राइब कि बोला चाथ है अपने बहीं ते हैं का बाई ही वीडियो देखी ताय बहीं अच्छा हम में हैं हां तो चाची आए नहीं है का तहा नाम हो बोलना देखा देखा है संरथी आ देखा तहा देराएं तामरथी है तामरथी है तारी हाँ भाई पुनम यह हमारा चुटाता किचन पितुरार वाला अभी मैं जा रही हूं थोड़ा ही नहीं तो मनी मनी को गर्या रही होगी अच्छी आई है बस तच रही है जाए अवह तो मिलती हूँ फिर मिलती हूँ ता बढ़िया हो डहा है हभी डाई नहीं हो जाए हुर तो रहा है तो यह अधा बढ़ आउधा है यह अधा न की अधा रहा है उचित है उची है ठाटे प्रवागें की भी दाट में पेड़ा बना है सबस्क्राइब करें तो डिलीज वहाँ सबस्क्राइब तरफ देखे परोगी. खाना बनाने आइजी अच्छी और बन करें खाना बन गया एंद दो मुझे खाना बनाने कोई इंट्रेस्ट नहीं रता है कि तुझे सम्सम्रेब्स रिये विद्स बाहे हैं तो आप निने वाले हैं तो विदियो चानगे रहेगा आज हमारा खजाना सब निकल रहा है सूखने में जा रहा है सब बता बाती मिलके कर रहे हैं चल तरीसा डेरा डंडा लेके छत पे तो चलो दस्तों मैं आप लोग को अपना छत दिखाती हूं यह हमारा छत है इस बहुत कड़क धूप है रिवबा तरह कप्डा और कर गदा सब भूप में पाद रहा है यह हमारा चत पर जल रहा कि और यह मेरे सारे कप्ड़े गद्यवद्य है तरह को कंफने में डाले सकुट बहुत अजीर सामयल आ रही है्न पांचसीसा जड़ा बंग था तारी वगेरा भी सब है तारी उसको मत पूरा मत खोल त्रीसा वैसे रख दे दूप लगेगा तहीं हजाएगा वह तो यह हम चछत पे आगे हैं अपने चछत पे और पीछे सब हर्याली हर्याली है इस साइट हर्याली कम है पर इस साइट हमारे देखो बहुत जबाने की सारी हैं willen mnie जबに आप शारी मेही कुर दिखा ना यह वाली साडी मेरी साथ तीसरी बार जब मैं ससुराल गई थी तब की साडी है यह और यह बनासी साडी जब मैं साधी करके तो मुझे पहन के लिए मिली थी पर सिंपल से बना सी साड़ी ए रेड कलर के पर मुझे मेरी फेवरेट थी मुझे पता है पहुत कमफरेबल लगता था यह पहन के और दूसरी पुनम रेड वाली दिखाना अधूसरी यह है यह जब मैं दूसरी बार मेरा दोंगा आया था पहलं फन पूल में और अगर पुरा यह जब फूलेंगे तो लहंगा फूल साड़ी के चारू मैं और मिलने लेके नहीं परहए पदा नहीं था कि मैं अगर भाब हुआ पड़ी हुइती तो मैं बुली विश्य चुखाने में डालता हम जा एत्सक बाइक मैं Mrs. Parl weίν sensor चत तक आया है तो यह मेरे सचुराल का पेरु चत पर आया है जो कि पहले नहीं था जब हम आया करते थे तब नहीं था अब मैं आपको दिखाओं यहां की मेमरी यह जो यह वाले जो पाठ है ने सव लेडिस लोग रहती थी पुआ, साथ, चाची, साथ, मतलब मम्मी हम लोग इतने लड़कियां आती थी साधी भ्या में सब लोग इधर सोती थी और दूसरा पाट है तब जो घर है नहीं एक रूम बना हुआ है एक रूम यह नहीं बना हुआ था बाद में बना क्योंकि जरानी के लिए कमरा काम हो रहा था तो ने के लिए तो बाद में बनवा दिया दिखाऊंगी यह पीछे का खेत है और दर कल हम लोग उड़ साइड गये थे और नीचे यह जो गद्धा आप लोग को दिख रहा है नहीं यह मेरी साड़ी है तंडे करके साड़ी है यह भी मेरे ससुराज से मेरे साधी में चड़ी हुई थी चोपते में मैंने पहना नहीं और डारन में इतका गद्धे का कबर बनवा दी और आपको एक बाद आप दिखा चुंडी दिखा आपको नहीं पता ने कितनी चुंडी मेरे साधी को मिली थी कि गाह में मुंबाई में मैंने ऐसा दो रखा है और यहां भी एक पड़ा हुआ है चुंडी उन्हा पास कर यह म बॉलने बस करा मेरा ब्लागिंग देख रहे हैं बहुत कड़क धूप है और यहां यह साइड नदी है अभी में मार्केट जाओंगी आप लोग को नदी दिखाओंगी तो इस साइड हमारा नदी है पहले पता है रात को मैं सब लोग तो सोते थे फिर भी मुझे रात को इस लपड़ा हुआ सब लोग बीचे भाग गए और मैं छट पर अकेली रह गई और जोर जोर चिलाने लगी यार भाई उपर आ जो मैं डर रही हूं और मैं आपको अपना वो साइड जा रही हूं कि मतलब दुगार जो होता है हमारे उपी बोली में दुगार बोलते हैं आपक कोप में सच्राल में आके तो जड़ा मेरे वीडियो को लाइक शेयर कॉमेंट कीजिए गा थोड़ा इंट्रेस्टिंग वीडियो बनाने कोशुव कर रही हूं यह देखो जा रही हूं यह नीचे से कुछ इस तरह का देखो दुबार है मैं फूल वीडियो आप लोग की जाना है बहुत कड़क दूप है भैस बोला जाता है भैस बोलो या भैसिया बोलो एक की मतलब है तो चलो दोस्तों नीचे चलते हैं मारके अब कपड़े अपड़े धोने हैं और वीडियो साइज फिलाल चार मिनट का वीडियो मैंने च्छत दिखाने में लगा दिया और य हाँ तैक तो बहुत सारे कपड़े वुए है मैंने कल आ ये तो यृंस कपड़े में नहीं दोई हूँ और आज के भी कपड़े सब पड़े हुए है जो मेरी पुरा साड़ियां पर पड़ी हुई है मैं तो यह मैं आंगन में आ गई बहुत धूप है बाबा बहुत है यह हमारी आजी है आजी साथ बोजन ग्रहन कर रही है बहुत बुजूर्क हो ग यह होंगी है पक्का और यह आंगन है मेरा कंबरा है और यह सामने का कुछ इस तरह दर्वाजा है बाहर का आप लोग जो दीख रहे हैं बोलना कि घर नहीं साब है उसके माइन मत किजिएगा यूपी का घर ऐसे ही होता है जोकि लोगों को बाहर का भी थेतिवारी का काम होत जो कि यह साडी मैंने पहना भी नहीं है यह साडी मैं माक्या भी लेके जाओंगी अपने साधी है तो वहां पहनने के लिए कागदिन पहनूंगी तो धोने जा रही हूं और यलो वाली भी साडी है जखो पूनम पहनी नहीं अच्छा लग रहा है आप लोग बता सकते है आट है मेरा फेस कैसा हो गया और यह देखो ये मेरा गड्धा पड़ी घा इक इतना बड़ा बढ़ आपना इस गए नहीं कि जरुदुरों हो ड़ा पर शोब्स पता से अ क्या बहुत ज्यादा प्लबंव निकलता है परसान हो गई है बतार इस नि इसान का मैं क्या करूं तो चलो मिलती हूं थोड़ी देर में बहुत लंबा वीडियो करी लिया मैंने